भारत के चार धामों के बारे में बहुत से लुगों को गलत फेहमी है चार धाम के नाम पर लोग बद्रीनाथ, किधारनाथ, गंगोत्री और यमुनोत्री का नाम जानते हैं जबकि वास्तों में ऐसा नहीं है भारतिये धर्म गरंतों में बदरिनाथ, दवारका, जगनाथ पुरी और रामेशवरम की चर्चा चार धाम के रूप में की गई है चार धाम यातरा क्यों की जाती है इसकी कोई निश्चित मानता नहीं है लेकिन यह बात सत्य है कि चार धाम यात्रा पापों से मुक्त करती है और साथें मोक्ष का मार प्रशष्ट करتी है तो आए सबसे पहले आपको बताते हैं चार धामों में से एक बदरिनात मंदिर के बारे में बद्रिणात मंदीर उत्राखंड के चमोली जनपद में अलग नंदा नदी के तट पर इस्तित है यह मंदीर भगवान विश्णु को समरपी थै यह मंदीर अलग नंदा नदी के बाय तट पर नर और नरायन नामक दो परवत शेनियों के बीच इस्तित है प्राचीन शैली में बना ये विशाल मंदिर 15 मीटर उचा है यह मंदिर तीन भागों में बटा हुआ है यानि गर्वग्रे, दर्शन मंडप और सभा मंडप और मंदिर के अंदर 15 मूर्तियां स्थापित है जीन में से भागवान विश्णू की एक मिटर उची काले पत्थर की प्रतिमा है इस मंदिर को धर्ती का बैकूंट कहा जाता है इसी वजह से यहां बहुत से शरद्धालू हर साल पहुंशते हैं माना जाता है कि यह प्रतिमा भागवान की सबसे शुव स्वयम प्रकट मूर्तियों में से एक है इस मंदिर की स्थापना और नाम को लेकर कई कहानिया प्रचली थें पौरानिक मानेताओं के नुसार यह भूमी भागवान शिव की थी परन्तु भागवान विष्णु को अपने ध्यान योग के लिए एक भूमी चाहिए थे इसलिए उन्होंने बच्चे कारू धारन करके रोना शुरू कर दिया उनको रोता देख माता पार्वती और शिव जी उनके पास आये और पुछा कि तुम्हें क्या चाहिए तो उन्होंने शिव जी से केदार भूमी मांग ली दुसरी कता यह है कि एक बार देवी लक्षमी भगवान विष्णु से रूठ गई तब भगवान विष्णु उन्हें मनाने के लिए तपस्या करने लगे जब गहन ध्यान के दोरान भगवान खराब मौसम से अंजान थे तब देवी लक्षमी ने पत्नी धर्मनी भाते बदरी के पेण का आकार ग्रहन कर लिया और खराब मौसम से भगवान विष्णु को बचाने के लिए अपनी शकाओं से ढग लिया ऐसे ही इस जगह का नाम बदरिनाथ पडा इस स्थान के बादे में यह मानेता भी है कि जो यहां के दर्शन कर लेता है वो जीवन और मृत्यू के चक्र से मुक्त हो जाता है बद्रिनात धाम की मानेता यह भी है कि बद्रिनात में भगवान शीव जी को ब्रह्म हत्या से मुक्ति मिली थी इस घटना की याद ब्रह्म कपाल नाम से जानी जाती है ब्रह्म कपाल एक उची शीला है जहां पितरों का श्राद अरपन किया जाता है माना जाता है कि यहाँ शिराध करने से पितरों को मुक्ती मिल जाती है तो आई आप बात करते हैं चार धामों में से दूसरे इस्थान पर द्वारकाधिश मंदिर के बारे में यह मंदिर भारत के पशिमी तट पर अरब सागर के किनारे पर गुजरात ने बसा हुआ है यह इस्थान भगवान कृष्ण का निवास इस्थान था भगवान कृष्ण के शासित राजी के अलावा भगवान विश्णू ने भी यहां शंखा सूर नामक राक्षस को मारा था द्वारका के इस्थापना के पीछे भी एक कहानी है जब भगवान श्री कृष्ण ने मतुरा के अत्यचारी राजा कंस का वद किया तब कंस के ससुर मगतपती जरासंध ने कृष्ण और यादों का कूल नाश करने की ठान लिया अपना बदला लेने के लिए वह मतुरा और यादों पर बार बार आक्रमन करते रहे इस वजह से भी श्री कृष्ण ने यादों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए उन्होंने मतुरा को छोड़ने का निर्णे लिया और सभी के लिए एक नई नगरी बसाने को सोचा अत्व भगवान श्री कृष्ण ने द्वारकापुरी की सापना का निर्देश विश्यू कर्वा को दिया जिन्होंने एक ही रात में इस नगरी का निर्वान पूरा कर दिया इसके बाद श्रीकृष्ण अपने सभी यादों बंधों के साथ द्वारकापुरी चले गए श्रीकृष्ण ने द्वारकापुरी पर 36 वर्ष तक शासन किया और जब श्रीक्रिष्ण ने बैकूंट प्रस्थान किया तो भगवान की यह नगरी स्वातर ही समुद्र में डूग गई और केवल श्रीक्रिष्ण का मूल मंदिर ही बचा रहा कहा जाता है कि आज भी उस नगरी के औशेष समुद्र के भीतर मौजूद है परन्तु इस पर भी अलग-अलग मत है कहा जाता है कि नगरी के डूग जाने पर श्रीक्रिष्ण के परपोते वलज्र नाव ने मुख्य मंदिर का निरिमान कराया जो की पचीस सव वर्ष पुराना है यह मंदिर सत्मंजिला मंदिर है जिसके दो दर्वाजे है जिनका नाम है स्वर्ग द्वार और मौक्ष द्वार इस मंदिर के उचाई करीब 157 फीट है और इस मंदिर के ऊपर एक शीखर है जो 43 मीटर उचा है जिसके उपर एक विशाल धोज लगा हुआ है जिस पर सूर्य और चंद्रमा बने हुए हैं इस धोज की खास्यत यह है कि यह इतना बड़ा है कि इसे दस किलियोमेटर के दूरी से भी दीखा जा सकता है इस धोज को दीन में तीन बार बदला जाता है तु आये अब बात करते हैं अगले धाम की जिसका नाम है रामेश्योरम रामेश्योरम मंदिर तामील लाडू के राम नास्पूरम जीले में इस्तित है यह पवित्रधाम मंगाल की खाड़ी एवं आरप के सागर के संगमस्तर पर इस्थित है इस मंदिर की स्थापना के पीछे की कथा रमायन काल से जुड़ी है पहली कथा के अनुसार जब श्रीराम लक्षमर हनुमान और वानर सेना सहीत लंका की ओर जा रहे थे तो विजय प्राप्त करने के लिए उन्होंने समुद्र के किनारे शिवलिंग मराकर भगवान शिव की पूजा के थी इससे प्रसन होकर शिव जी ने श्रीराम को विजय श्री का आशिरवाद दिया था आशिरवाद मिलने के साथ ही श्रीराम ने अनुरोत किया कि वे जन का लियान के लिए सदेव इस जोती लिंगरूक में निवास करे उनके इस प्रातना को भगवान शंकर ने सहर्ष स्विक युद्ध करके वापस अयुध्या जा रहे थे तो उन पर ब्रह्म हत्या का पाप लगने की बात कही गई इस पाप से मुक्ध होने के लिए उन्हें संतों ने भगवान शिव की अराधना करने की सलाह दी परंतु द्वीप पर कोई शिव मंदिर ना होने के कारण भगवान रा प्रभु राम की आग्या का पालन करते हुए हनुमान जी चले तुगै परंतु वापस लोटने में उन्हें देर हो गई ऐसे में माता सीता ने समुद्र के किनारे पड़ी रेत से ही शिवलिंग का दिनिमार कर दिया ये शिवलिंग बाद में रामनात कहलाया शिर राम ने इस शिवलिंग की शर्धा पूर्वक पूझा की और बाद में हनुमान जी द्वारा लाया गया शिवलिंग भी वहीं स्थापित कर दिया गया इसके अलामा रामेश्वरम मंदिर का अपना एक अलग ही आकर्षण है इस मंदिर का गलियारा विश्व का सबसे बड़ा गलियारा माना जाता है मंदिर के पास ही समूद्र में आज भी आदी सेतू के आउशेश दिखाई देते हैं जिससे आमतवर पर राम सेतु के नाम से जाना जाता है तुआ अब बात करते हैं चार धामों में से चोथे धाम की अर्थाद जगनात पुरी धाम की जगनात पुरी मंदिर ओडिशा राजी के शहर पुरी में स्थित है जगनात शब्द का अर्थ है जगत के स्वामी जगनात पुरी मंदिर में मुख्यत हतीन देवतावी रजमान है भगवान जगनात उनके बड़े भाई बलभद्र और उनकी बेहन सुभद्रा इन तीनों की अशार शुक्ल पक्ष की द्वितिया को तदनुसार लगभग जून या जुलाई माह में रत्यात्रा आयोजित होती है। कल्यूग में श्रिक्रिष्ण राजा इंद्र दूमन के सपने में आये और उनसे पूरी के दर्या किनारे एक पेण में उनका विगरह बनाने का आगरह किया। कि इस विगरह को वह बन कमरे में बनाएंगे और काम करते वक्त कोई भी कमरे का दर्वाजा नहीं खोलेगा नहीं तो काम अधूरा छुट जाएगा। सामने अधूरा विगरह दिखाए दिया। तब राजा को एहसास हुआ कि ब्रहमन और कोई नहीं बल्कि खूद विश्व कर्मा थें। इसके बाद राजा ने उन अधूरी मूर्तियों को ही मंदिर में स्थापित करवा दिया। यही कारण भी है कि मंदिर में कोई पत्थर या फिरधातू की मूर्ती नहीं बल्कि पेड़ के तने को इस्तेमाल करके मनाई गई मूर्ती की पूजा की जाती है। जगनात मंदिर भगवान विष्णु के आठवी आउतार श्री कृष्ण को समर्पित है। वर्तवान में जो मंदिर है वह सात्वी सदी में बनाया गया था। यह मंदिर अतीत में तीन बार टूट भी चुका है। इस मंदिर के संबन्द में एक आश्यर जनक बात यह है कि मंदिर के उपर इस्थीत लाल धवज हमेशा हवा के विप्रीत दिशा में लहराता है। और इसका कारण आज तक इसपश्ट नहीं हो पाया। साथ ही इस मंदिर के शीर्ष पर इस्थापित सुदर्शन चक्र भी अपने आप में खास है। पूरी में किसी भी इस्थान से मंदिर के शीर्ष पर लगे सुदर्शन चकर को अगर देखा जाए तो हमेशा यही लगता है कि वो हमारे सामने है। इस चकर को नील चकर भी कहा जाता है और यह अश्रधातू से निर्वित है हमने इस वीडियो में पवित्र चार धामों की संग्षीब जनकारी देने की कोशिश की है इन अलग-अलग धामों की विस्तरित जनकारी के लिए हमारे इस चैनल पे अन्य वीडियोज को जरूर देखें जिसका लिंक लेती रहने के लिए हमाले चैनल हिंदू रिचुज को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूत धिल्यवाद